हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और होना भी चाहिए। आलोक इंडस्ट्री पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जिसे हमने सोचा कि अपने व्यूअर्स तक ज़रूर पहुंचना चाहिए। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं आलोक industries के रिगार्डिंग, पीछे लेके चलूँगा तभी आपको ये जो खबर निकल के आई है इसका इम्पैक्ट आपको समझ में आएगा। देखिए, पिछले पाँच दिनों की ट्रेडिंग सेशन पे अगर हम लोग स्टॉक को देखेंगे तो कोई बहुत बड़ी मोमेंटम आपको नहीं देखने को मिली है। एक महीने के अंदर में भी ये नेगेटिव रिटर्न्स दे रहा है। पिछले छः महीने में इस स्टॉक ने ग्यारह परसेंट का रिटर्न्स निकाल के दिया है ऑलमोस्ट। और अगर मैं ईयर टिल डेट की बात करूँ तो भी ये स्टॉक उतना नहीं चला है। बट मैं पाँच सालों का चार्ट स्ट्रक्चर लगाऊंगा तो आपको नज़र आएगा कि पचास परसेंट की इसमें मोमेंटम आपको देखने को मिल रही है। और वो मोमेंटम जो इस स्टॉक ने 53 का हाई बनाया था आ, ये रीलिस्टिंग के बाद में, उसके बाद की मोमेंटम के बाद में इस स्टॉक में अभी तक इतनी बड़ी मोमेंटम देखने को नहीं मिली। 21-22 सितंबर को एनएसई और बीएसई को सबमिट की गई कॉपी रिज़ल्ट की अनाउंसमेंट के लिए। डेट मेंशन नहीं है बट रिज़ल्ट आएगा और रिज़ल्ट का हम लोगों को वेट करना है। तो आलोक industries की टेक्निकल थोड़ी सी सेटअप देखते हैं और उसके बाद हम लोग खबरों पे जाएंगे। तो आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा आलोक industries की एक बनी बनाई सेटअप, और अगर आप इसे किसी भी स्टॉक पे अप्लाई करना चाहते हैं तो market, market screener dot com पे जाके आप स्टॉक का चार्ट स्ट्रक्चर देख सकते हैं। इससे आपको कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ मूविंग एवरेजेस का कॉम्बिनेशन किया गया है, ट्वेंटी डे, फिफ्टी डे और हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है। और यहाँ पे हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन कुछ ड्रॉ किया गया है, हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ किए गए हैं जहाँ पे रेजिस्टेंस और सपोर्ट का जो लेवल है उसे दिखाया गया है। तो आप इसे देख सकते हैं। इसमें कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं लगा हुआ है। आपको क्लियरली यहाँ पे विजुअलाइज हो जाएगा, यहाँ पे ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुई है, उस ट्रेंड लाइन को छू के देखिए कल स्टॉक ने आ, अपने नीचे की तरफ की क्लोजिंग की है। एक मोमेंटम आई थी, रेजिस्टेंस था चौबीस रुपये पंचानवे पैसे का, जिसे टच करने के बाद में आप कैंडल को देख पा रहे होंगे नीचे की तरफ स्टॉक ने क्लोजिंग किया। तो अभी के लिए जो एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा वो चौबीस रुपया पंचानवे पैसे का नज़र आ रहा। अगर हम लोग नीचे की तरफ जाएंगे तो ट्वेंटी डे का मूविंग एवरेज खड़ा है और वो ट्वेंटी डे का मूविंग एवरेज जो है वो तेईस रुपये चौबीस पैसे पे खड़ा है। और उससे नीचे जाएंगे तो बाईस रुपये पचास पैसे पे एक सपोर्ट आपको ग्रीन कलर की लाइन पे दिख रही है। तो दो सपोर्ट निकल के आ रहा, एक चौबीस तेईस रुपये तेईस रुपये अठहत्तर पैसे पे और नीचे अगर और जाएँगे तो हम लोग को मिलेगा एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट जो कि बाईस रुपये पचपन पैसे पे है। तो ऊपर की तरफ पच्चीस रुपये, नीचे की तरफ तीन सपोर्ट आ रहे हैं, ट्वेंटी डे का मूविंग एवरेज, फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज और एक ग्रीन कलर की हॉरिजॉन्टल लाइन जहाँ पे सपोर्ट नज़र आ रहा है। ऑलमोस्ट आप ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आसपास में आप सपोर्ट मानिए और पच्चीस रुपये पे एक रेजिस्टेंस फेस करेगा। जब तक इसे नहीं निकालेगा स्टॉक पे आपको फर्दर बड़ी मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगी। देखिए, ये खबर देखने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जहाँ पे ऑलरेडी वन थाउजेंड लोग जुड़ चुके हैं, आप लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पे है। यहाँ पे जाने के बाद में आपको alok industries की नहीं, आपको मार्केट के रिगार्डिंग बहुत सारी अपडेट्स मिलेंगे। आप देख पा रहे होंगे रेल विकास निगम लिमिटेड का टाटा स्टील के साथ एम यू साइन हुआ, जिसमें एम ओ यू साइन हुआ, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जिस पे आ, क्या होगा आगे इसकी डिटेल्स दी हुई है। एच एफ सी एल ने बड़ा ऑर्डर हासिल किया है। ये देख लीजिए, गौतम अदानी की लार्जेस्ट रेन्यूअल सेक्टर पे जाने के लिए इन्होंने आ, जो अभी इक्वाइजेशन की, इस पे वीडियो भी हमने कवर किया और बहुत सारी अपडेट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे होगा, इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसमें कोई आपको पैसे नहीं लगेंगे। साथ ही हमारा जो 599 का मेंबरशिप चलता है, जहाँ पे मैं कुछ ऐसे स्टॉक अपडेट करता हूँ जिस पे मोमेंटम होने के पूरे चांसेस रहते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको गारंटी के साथ में यहाँ पे प्रॉफिट दिलाऊंगा, ऐसा कॉल से टिप्स वाली बात सोच के हमें ज्वाइन ना कीजिएगा। आ, वो अलग बात है कि स्टॉक में मोमेंटम कंटिन्यूसली आ रहे हैं। आप जाके देखिए इस चैनल पे सभी स्क्रीनशॉट है। टाटा इन्वेस्टमेंट को आ, पिछले फ्राई थर्सडे के ट्रेडिंग सेशन पे थर्टीन फिफ्टी पे अपडेट किया और फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे स्टॉक ने बड़ी मोमेंटम दिखाई और बड़ी मोमेंटम कहाँ तक हुई थी तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पाएंगे उसकी बड़ी मोमेंटम फोर्टीन हंड्रेड थर्टी सिक्स लगभग हंड्रेड पॉइंट। और मंडे के ट्रेडिंग सेशन पे कल स्टॉक ने जो हाई बनाया है वो फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी का हाई बनाया, फिफ्टीन हंड्रेड नाइन का आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। ये आप जाके खुद से भी चेक कर सकते हैं, ये मनी कंट्रोल ऐप का स्क्रीनशॉट है। अभी तो ये बात हुई। अभी देखिए आ, कल स्टॉक अपडेट किया था आरती इंडस्ट्रीज, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे चार अक्टूबर की ये अपडेट है। आ, आरती इंडस्ट्रीज मेंबर को नाइन सेवेंटी पे अपडेट किया, अलर्ट किया कि स्टॉक पे मोमेंटम आ सकती है on the basis of our analysis, लेकिन इसकी गारंटी नहीं है। बट स्टॉक में गजब की रैली हुई और देखिए थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स का हाई बनाया स्टॉक ने, लगभग फिफ्टी पॉइंट की मोमेंटम, फिफ्टी सिक्स पॉइंट का मोमेंटम इस स्टॉक ने हासिल किया। ये देख लीजिए इसका हाई है, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अगर आप डेट देखना चाहते हैं मैं आपको डेट दिखाना चाहूँगा। देखिए चार अक्टूबर की ट्रेडिंग सेशन का पूरा हिस्ट्री है, तो जुड़ सकते हैं। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, कोई प्रेशर नहीं है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। चलिए अभी हम लोग alok industries की इस आर्टिकल को बढ़िया से रीड करते हैं।
इसके लिए हम लोगों को थोड़ा सा पीछे जाना होगा। जब एनसीएलटी पे बहुत सारी केसेस चल रहे थे, उसमें से गेल इंडिया ने भी एक यहाँ पे इनके आ, कुछ ड्यूज़ बाकी थे alok industries पे, उसे फाइल किया था और एनसीएलटी ने आ, इस चीज़ को बहुत लंबे समय तक आ, इसे देखा और उसके बाद में इसमें जो खबर निकल के आ रही है अभी कि चार अक्टूबर को कि NCLT dismisses GAIL's PIL against Alok Industries resolution plan. 506 crore रुपए का इन्होंने कहा था कि ट्रिब्यूनल पे इन्होंने फाइल की थी केस कि इनकी बकाया है और alok industries को ये पैसे देने होंगे। इसके अगेंस्ट में देखिए the National Company Law Tribunal NCLT Monday dismiss the petition filed by the GAIL India Limited challenging the insolvency resolution plan of Alok Industries which has now been uh, taken over by the consortium of the Reliance Industries and JM Financial Asset Reconstructions. तो ये एक बहुत बड़ी राहत है। लगभग 506 करोड़ की इनकी जो ये चल रही थी कि alok industries का ड्यू है, अब इन्हें नहीं पेमेंट करना होगा। और अगर इसमें डिटेल्स और भी पढ़ने हैं तो आप इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं हमारे चैनल के थ्रू आके इस लिंक को क्लिक करके, या फिर फाइनेंशियल एक्सप्रेस पे जाके इसे सर्च कीजिए, आपको मिल जाएगा। बट इतनी में परेशानी होगी, उससे अच्छा कहीं अच्छा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि और भी आर्टिकल्स आपको ईजिली मिल जाएगा क्लिक करने के साथ साथ। तो alok industry पे मोमेंटम आगे क्या होगी इसके बारे में भी हमने बता दिया। और जब तक इसका फाइनेंशियल रिजल्ट नहीं आता बहुत अच्छा, तब तक इसमें मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगी। बट यहाँ पे सोचने वाली बात है, स्टॉक नीचे भी नहीं जा रहा, तो इस चीज़ को समझिए और जो जिस पोजीशन पे खड़े हैं उस हिसाब से आप एक बेहतर डिसीजन लीजिए। मुझे लगता है कि थोड़ा सा और वेट एंड वॉच करना ही चाहिए alok industries पे। ऐसी कोई बड़ी बैड न्यूज़ भी नहीं है कि स्टॉक नीचे चला जाएगा। तो ये ओवरऑल थिंग थी alok alok industries के लिए। अगर अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दो लिंक है, एक टेलीग्राम चैनल का, दूसरा मेंबरशिप का, अगर आपको लगे तो ज्वाइन कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। स्टॉक पे, कोई भी स्टॉक पे बनिए उससे पहले अपनी खुद की एनालिसिस ज़रूर कीजिए, तभी स्टॉक पे बनिए। Thank you.